हेलो फ्रेंड्स, हमारे channel S J Hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम फिर लेकर आए हैं एक नई रेसिपी, हरे मटर की रेसिपी। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर थोड़ा सा भी हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। और हमने लिया है एक कटोरी हरा मटर और ले लिया है मिक्सी जार, तो इसमें सारा मटर को डाल देंगे। और धनिया पत्ती भी हमने ढेर सारी धनिया पत्ती भी डाल दी है। थोड़ा सा मुझे कलरफुल चाहिए तो बाहर का कलर कोई मैं नहीं डालूँगी, बस हरी धनिया पत्ती से मैंने कलर लिया है। तो अभी थोड़ा सा नमक और दो बूंद पानी डाल के इसका एक हमने पेस्ट बना लिया है। तो ये मटर का धनिया का पेस्ट कुछ इस तरह से बना है। तो ये हरे मटर और धनिया वाली रेसिपी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो निकाल लेते हैं इसको बाउल में। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पिसा है और बहुत मोटा नहीं है। तो मटर की जो है ना ग्रेवी, इसको हम निकाल लेते हैं बाहर पेस्ट को। इसको बाउल में हमने निकाल लिया है और अभी हम इसमें मिक्स करेंगे कुछ और भी। तो अभी हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा बेसन। मुझे थोड़ा सा थिक चाहिए और तो इसलिए हमने बेसन को यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो इसमें सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने बेसन लिया है। तो बेसन और मटर को अच्छे से एक पेस्ट बना लेते हैं। और दो बूंद हमने पानी डाल दिया था। मुझे लगा कि थोड़ा सा थिक हो गया है तो इसको जिस हिसाब से मुझे चाहिए। तो इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से थी। और अभी हम ले लिए हैं एक छोटी सी थाली तो इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल। तो ये हमने रिफाइंड तेल डाल दिया है। और पूरी थाली में इसको हम लगा दिए हैं इस तरह से। और उसके बाद सारा जो मटेरियल है ना इसका ये मटर का और बेसन का, तो इसमें सारा पलट देंगे। तो फ्रेंड्स, ये जैसे बर्फ़ी जमाई जाती है, बस हम इसी तरह से इसको पलट के इसको पूरे थाली में चम्मच की सहायता से फैला देंगे, बराबर कर देते हैं इस तरह से। इसको कुछ इस तरह से हमने बराबर कर दिया है और थोड़ा सा इसको थप करके जिसमें ये इसमें कहीं हवा ना रह जाए और अच्छे से ये सेट हो जाए। तो इधर हमारी कढ़ाई में पानी गर्म हो गया था थोड़ा सा, इसमें डाल देंगे, एक छन्नी रख देंगे ऊपर और फिर रख देंगे ये थाली। तो ये फ्रेंड्स हम मटर की और बेसन वाली धनिया की जो पेस्ट है ना, इसको जमाएंगे बर्फ़ी। तो अभी देख लेते हैं, पाँच मिनट हो गए थे कि जमा या नहीं। तो इसको चम्मच से या जैसे फोक या चाकू से अब देख लो इस तरह से कि कैसे ये जमा नहीं। तो अभी थोड़ा सा इसमें है क्योंकि चाकू में थोड़ा सा लग गया था।
दो मिनट के लिए और हमने ढक दिया था और अभी हो गया है, अच्छे से ये जम गया है। तो अभी हम इसको निकाल लेते हैं, अलग रख लेंगे इसको ठंडा होने के लिए। और ये एक मिनट में ही ये ठंडा हो गया है। तो कुछ इस तरह से हमारी ये मटर वाली बर्फ़ी तैयार हो गई है, रेडी हो गई है। तो अभी इसको चलो काट लेते हैं अपने मन चाहे आकार में। आप जो है त्रिकोण में या जैसे भी आपको पसंद हो उस तरह से आप काट सकते हो। मैंने तो इसको चौकोर टुकड़ों में काट लिया है और ये बहुत ज़्यादा अच्छी बनी है, स्पंजी इतनी है, एकदम मुलायम स्पंजी ढोकले जैसी ही है ये बर्फ़ी हमारी हो गई तैयार। तो सारी बर्फ़ी को हम इस तरह से निकाल लेंगे। तो सभी पीस हमारे बराबर बराबर के हो गए हैं, तो सभी को हम इस तरह से निकाल लेते हैं। और अभी हम रख दिए हैं, कढ़ाई चढ़ा दिए, डाल देते हैं इसमें सरसों का तेल। तो सरसों का तेल हमारा गर्म हो गया है, तो जो हमारे मटर की पीसेस है ना, बर्फ़ी है, उसको हम इसमें डालेंगे फ्राई करने के लिए। आप कम तेल में भी फ्राई कर सकते हो, स्लो फ्राई भी कर सकते हो। तो और और फ्रेंड्स, अगर कच्ची इसको बनाना चाहो तो वैसे तो भाप में पकी हुई बर्फ़ी है, लेकिन अगर इस तरह से भी डालना चाहो तो बिना फ्राई किए भी इसकी रेसिपी आप बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मटर और हरी धनिया बेसन की सब्ज़ी। बहुत ज़्यादा लज्जतदार बनती है, एकदम जो है ना मीट को क्या कहते हैं, नॉन वेज को भी फेल कर दे, इतनी ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनती है। तो ये हमारी सारी हमने इसमें बर्फ़ी डाल दिया था, हल्के हल्के ब्राउन हो गए हैं और अभी इसको हम निकाल लेते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो ये सख्त भी होने लगती है। तो अभी हमारी बर्फ़ी हो गई थी उधर तैयार और इतनी देर में हम प्योरी इसकी एक तैयार कर लेते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए। तो प्याज लिया है हमने दो और लहसुन कलियाँ ली, अदरक ले लिया है और डाल देंगे इसमें खड़े मसाले। खड़े मसाले आज मैं इसमें पीस कर ही डालूँगी। तो ये काली मिर्च है, बड़ी इलायची है और लौंग, दालचीनी, जावित्री, छोटी इलायची। तो ये बेसिक जो खड़े मसाले हमारे हैं ना, वही हम सारे खड़े मसाले डाल देंगे। आज खड़े मसाले में तड़का नहीं लगाएंगे, पीस के आज हम डालेंगे।
ये दो हरी इलायची भी ले लिया है। और बस इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे पानी और इसका एक पेस्ट हम बना लेते हैं। तो ये प्याज का पेस्ट हमारा तैयार हो गया। प्याज और खड़े मसाले की प्योरी हमारी हो गई है तैयार। तो अब इसको भी निकाल लेते हैं कटोरी में और उसको रख दिया साइड में। अभी हम बनाएँगे टमाटर की। तो ये हमने लिया है टमाटर, तीन टमाटर हमने लिया है। इनको भी हम काट करके इसकी भी प्योरी हम बना लेंगे। तो ये हमारी टमाटर की भी प्योरी तैयार हो गई। तो ये हमारी सब्ज़ी की तैयारी हो गई है। और अब उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी सौंफ और चुटकी भर हींग। लगाते हैं छौंका। तो अभी जो हमारी प्याज की प्योरी हमने पीस के तैयार करी है उसको भी डाल देंगे इसमें और इसको भून लेंगे थोड़ा। तो खुशबू आने लगी है, बहुत अच्छी इसकी खुशबू आ रही है प्याज की। तो अभी चलो इसमें हम अभी डाल देते हैं मसाले। तो अभी डाल देते हैं आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून कस कश्मीरी लाल मिर्च और आधा टीस्पून गरम मसाला मैंने डाल दिया है और आधी टीस्पून से भी कम हमने डाल दिया है इसमें मीट मसाला। मीट मसाला से सब्ज़ी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती, बहुत टेस्टी बनती है। तो अभी नमक डाल देंगे टेस्ट अनुसार। तो बेसिक ही मसाले हैं, बहुत ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन सब्ज़ी बहुत जानदार बनती है। और अभी हम डाल देंगे इसमें टमाटर की प्योरी और इनको भून लेते हैं, मसालों को अच्छे से भून लेते हैं। और दो मिनट के लिए अभी हम ढक देंगे इसमें। तो दो मिनट हो गए हैं तो हमारे ग्रेवी जो है वो तैयार होने लगी है, क्योंकि तेल इसका अलग होने लगा है, मसाले अलग होने लगे हैं, तो ये परफेक्ट तैयार हो रही है। थोड़ा सा इसको और भून देते हैं।
क्योंकि लो फ्लेम पे जितना ज़्यादा ग्रेवी को भूनोगे, मसालों को भूनोगे, टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। और अभी हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी। तो फ्रेंड्स, ग्रेवी अपने अकॉर्डिंग रखना, क्योंकि अगर ज़्यादा पतली ग्रेवी चाहिए तो आप ज़्यादा पानी डाल सकते हो। मुझे कम ग्रेवी चाहिए तो मैंने कम पानी डाला। अभी इसको ढक देंगे और उबाल आने देंगे। तो पानी ये उबलने लगा था काफ़ी, तो अभी हम डाल देंगे इसमें जो हमने बर्फ़ी तैयार करी है, तो ये इनको अभी हम डाल देंगे। तो सारी ये जो मटर की, बेसन की जो मैंने बर्फ़ी बनाई थी, इसको भी हम डाल देंगे सब्ज़ी। और ग्रेवी में इसको अच्छे से उलट पुलट के मिक्स कर देंगे, क्योंकि ज़्यादा नहीं पकाना है, बहुत ज़्यादा पकी हुई पहले से ही थी तो इसलिए ज़्यादा नहीं पकाना, बस थोड़ा सा ही पकाना। तो ये हमारी इस तरह से सब्ज़ी हो गई है तैयार। देखने से इसके पीस पीस अलग ही लग रहे हैं। और धनिया पत्ती मैंने नहीं डाली क्योंकि धनिया पत्ती ऑलरेडी पहले से ही पड़ी हुई थी, क्योंकि फिर ज़्यादा क्वांटिटी हो जाती तो उसका टेस्ट बिगड़ जाता है। तो अभी सर्व करने के लिए निकाल लेते हैं। तो मिलेंगे फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye. Subscribe, like और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। डाल दिया है थोड़ा सा इसमें देसी घी।